हेलो एवरीवन, वेलकम टु दे वर्ड ओफ स्वीच गीर एंड प्रोटेक्शन सिस्टम आज टुडेस टॉपिक इस वेरी सिगनिफिकंट ओटो री क्लोजर ओफ सर्किट ब्रेकर तो मित्रो नाम प्रमाण है ओटो री क्लोजर एड़ले के ओटोमेटिकली कोक वस्तु क्लोज करवा मावे छे सर्किर ब्रेकर नियांदर एना विसे आपड़े वाद करवा जही रहिया छिए ओटो री क्लोजर एटले के काईंग ए प्रकानी सर्किट छे के जहरे ब्रेकर छे ए फोल्ट नेली धे ओपन थही क्यों एटले केना कॉंटेक ओपन थही गया वोई अने एने ओटोमेटिकली ज्यारे क्लोस करवानी जरूर पड़े छे त्यारे ओटो रीक्लोसर नामना मेकेनिजम नी जरूर याद पड़े छे तो फरस्ट ओफ ओल, लेट अस्टार्ट विथ इस डेफिनेशन In electrical power distribution, a रीक्लोसर और ओटो रीक्लोसर is a circuit breaker equipped with a mechanism That can automatically close the breaker after it has been opened due to a fault यलेक एवुक एवा मागे छे, कि electrical power distribution system नी जो वाद करिये तो एने बे रीक्लोसर बण खाली केवाई छे, अने ओटो रीक्लोसर तरीखे पड़े ओडखवा माँ आवे छे एक एवा प्रकानू mechanism छे, अथवा तो एवा प्रकानू circuit breaker छे के जे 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 ब्रेकर ना कोंटेक्ट छे, एकोई पन फोल्ट अकर्थियो वोई, तेने लिधे ओपन थाई गया वोई तो तेने ओटोमेटिकाली क्लोस करतू मेकेनीजम छे एने ओटो रीक्लोसर तरीखे ओडखवा माँ आवे छे रीक्लोसर्स आर यूजड ओन ओवरहेट डिस्टिब्यूशन सिस्टम तो डिटेक्ट एन इंट्रप्ट मोमेंटरी फोल्ट एले के जे मोमेंटरेरी फोल्ट आवे छे ओवरहेट डिस्टिब्यूशन सिस्टम नी अंदर एने डिटेक्ट पन करे छे औने एमा इंट्रप्ट आप पनुपन कारिया ओटो रीक्लोसर करे छे तो एनू खुबत सिग्निफिकन्स रहेलू छे क्या फोल्ट जेर आवे एने इंटरसेप्ट करी डिटेक्ट करी अने एने आगर जाता फर्थर नोटिफिकेशन आपे छे छे ने लिदे आपड़े फोल्ट थी आपड़ी सिस्टम ने प्रोटेक्ट करी सक्किया तो आ वाद था येनि डेफिनेशन नी अ वाद करी एना इंटर्ड़क्ट नी तो इंटर्ड़क्ट नी एंदर आपड़े कई सक्किये क्या एक्स्ट्रा हाइ वोल्टेच्ट ट्रांस्मि सुल्ट राइवाच्ट फेलेक्टरिक्ट पावर Hence it is always desirable that continuation of power flow through the line should be not interrupted for a long time जे high voltage नी line होई छे, जे source ती destination सुधी high amount of huge amount of electric power transmit करती होई छे तो एना माटे ए वस्तु एक necessary थाई जाई छे, necessarily थाई जाई छे कि जे power नूँ transmission छे अथ्वाद power नो flow छे, ए line throughout source to destination continued रिये एलेके continuity छे, maintain थाई और यहाँ कोई प्रकार नो लांबा समय सुधे interrupts नो जनरेट थाई धेर, maybe temporary or permanent fault in the line घणी वरे उबनी सके, के घणी बधी कारजी राखिये, घणा बदा नेसेसारी prevention steps, preventive steps लेए तेम छेता पन क्यारेक कोग temporary अथवादो permanent fault छे, line नी अंदर जनरेट थातो होई छे temporary fault होई छे, ए automatically clear थे जाता होई छे This do not require any attempt for fault rectification के एना माटे तमारे कोई extra fault rectification नी प्रोसेस अथवा तो actions लेवानी जरूर नथी पड़ती होती एक operator माटे नी एक normal practice होई छे, के जेमा दर एक fault tripping line नी जे रे जनरेट था ये ने लिदे line छे, close थे ज़ती होई छे अवे बात करिया, आपड़े बात करी एक normal temporary fault नी के like we can say that temporary faults get automatically cleared and this do not require any attempt for fault rectification it is normal practice by operators that after each initial faulty tripping of the line, they close the line एला के जेर फोल्ड जनरेट था, वोन लाइन नो tripping था, त्यार एलोको लाइन ने बंद करी देता होई छे आपड़े बात केरी एक प्रकार ना temporary fault वीशे हवे, fault छे ये transient छे, if the fault is transient the line holds after the second attempt of closing the circuit breaker but if the fault persist, जो fault transient होई तो सु आपड़े करिया छिया के line नो closing करी देया जे, circuit breaker नी मदद थी, परन्तु जो fault persist, एटला के fault हजूर ये, तो protection system again trips the line, एटला के जे आपड़े प्रोटेक्टिव गियर सत्वाद प्रोटेक्टिव डिवाइस राखेला छे, line ने trip करी नाखे छे औने धेन इट इस declared as a permanent fault, तो मित्रो as a electrical engineer, as a field engineer, we shall know about what is the temporary fault and what is the permanent fault, तो permanent fault वी से आपड़े वाद करी के जो fault हजू सुधी कायम रिया छे, तो protection system छे, line ने trip करी दिया छे, औन देन इस declared as a permanent fault, बट as the extra high voltage transmission lines carry huge power, if any delay occurs due to manual operation for reclosing the circuit, हवे manually जो तमें circuit ने reclose करो, के जियारे extra high voltage वादी transmission line छे, huge amount of power ने flow करती होई छे, there will be a big loss of system in a view of cost and stability, तो system ने खाणी बधी नुक्सानी जाई छे, whether it is in terms of costing or stability, so by introducing the auto reclosing scheme in a extra high voltage transmission system, एकला माटे एक्स्ट्रा high voltage transmission system छे, एमा auto reclosing system ने introduce करवा मावे छे, के जेने लिदे human operation द्वारा जे reclosing करवा मावे, आपने जो यू ए प्रमाणे, के जियारे एक वार fault generate थाई छे, त्यारा सू थाई छे, के line trip करी नाखिये छे, आने जेनी मदत थी आपड़े line close करी नाखिये छे, तो हवे फरीथ येनू reclosing करवानी जरूर पड़े, तो manually जो इवस्तु करवा मावे, तेने ए ओप्रसन मा घणो बधो डिले लागया छे, stability पन थोड़ी जोख माई जाई छे, एटला माटे, if we introduce the auto reclosing scheme in extra high voltage transmission system, we can avoid the unwanted delay due to human oppression, यला के human ने लिदे जय, unwanted delay generated थाई छे system नी अंदर, we can greatly get rid of this thing, we categorize fault in electrical transmission system in three ways, त्रोन प्रकारे, electrical transmission system नी अंदर fault ने आपड़े categorize करी सक्किया छे, आपड़े वाद करी ये प्रमाणय, fault transient होई सक्या, semi-permanent होई सक्या, अथवा तो permanent होई सक्या, कायम माटे लांबो समय सुधी जो ए लाइन मा fault रेवा नोंज होई, तो ये fault ने permanent होई सक्या, ये transient छे, ये टुक समय मा operator द्वारा येनू solution लावी सकातु होई छा, तो transient fault are those which automatically removed momentarily, जो अवे तो आपड़े transient fault नी वाद करिया, तो transient fault ये ले क्यवा fault थिया, कि जे automatically येनू removal थही जातु होई, अथवा तो येनू solution थही जातु होई, तियार बाद आपड़े वाद करिये, semi permanent fault, semi permanent fault छे, ए पन transient nature नी अंदर होई सक्या, परनतु जो एना करता थोड़ो वधारे टाइम लेता होई छे, एटला माटे ने semi permanent fault ये उक्ये वामा आवे छे, semi permanent faults may get occurred due to the falling of things on a live conductor, के जेरे live conductor उपर कोई पक्सी अथवा तो कोई वस्तु के वी काई पदार्थ फेकवामा आवे, जेरे live conductor उपर आवी कोई वस्तु जीहरे पड़े छे, औने fault थोडो वधारे टाइम लेताइम लेता होई, जेरे बट ओवियस वस्तु शे के semi permanent fault छे, जे reason ने काई ने fault थयो, ये fault ने जो दूर करी नाखवामा आवे तो तर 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 ते sold थही जाई छे, During both of the above mentioned fault, line is tripped, but the line can be restored if the circuit breaker associated with the line are closed, के बने fault ने लाइन तो ट्रिप थया जाई चे, पने तू लाइन फरी थी restore पन थाई सके छे, जो circuit breaker ने close थयाली लाइन साथे connect करवामा आवे लू होई तो, auto recloser और auto reclosing scheme exactly does this, तो auto reclosing अथवा तो auto recloser छे, ये पन का एक आर इतनुच काम करें छे, ओहरे transmission system नियंदर वाद करिये, तो 80%, एडला के majority जे fault होई छे, ए transient होई छे, around 12% जे fault होई छे, ए semi permanent होई छे, इन auto reclosing scheme, if the fault is not cleared at the first attempt, पेला attempt ने अंदर जो fault clear नती था तो, there will be double or triple sorts of reclosing until the fault is cleared, तो येना पच्छी बीजी अथवा तो तरीजी वकत पन ट्राई करवामा आवे छे, reclosing नी, के जहां सुधी fault clear नो थाई, if again fault still persist, के जो तो पन fault रहे है, तो this scheme permanently open the circuit breaker, तो permanently circuit breaker ने open करी नाखे छे, येना contact ने open करी नाखे छे, अने अब prescribed time delay may be imposed on the auto reclosing system to permit the semiconductor fault to remove from the circuit, येडले के एक बीजी पणा नी अंदर जो वायत करिये, तो prescribed time delay ने पण impose करी सकीये छे, auto reclosing system नी अंदर, के जे semi-conductor fault नू परमिसन आपे छे, सिस्टम माथी remove थवा माटे नी, तो मित्रो, आ आपड़े वाद करी आपड़ी, auto reclosing system नी, के केवी रीते स्पेसियली जेरे, high voltage अथवा तो huge amount ने अंदर, extra high voltage नी transmission लाइन द्वारा, आपड़े current ने अथवा तो, सिस्टम माथी voltage ने transmit आपड़े, जेरे करता होये जीये, त्यारे manually जे operation करीये जीये closing नू, एमाथी कई रीते आपड़े, छुटकारो मेड़ी सकीये, अने कई रीते reclosing system ने अनि अंदर, इंट्रोड्यूस करी सकीये, तेने लिदे क्याक्या फाइदा थाई छे, एना विशे आपड़े वाद करी, आउपनत आपड़े different type ना fault विशे वाद करी, ब्रीफली, transient fault, semi-permanent fault, अने permanent fault कोने के वाई छे, एना विशे नी, तो मित्रो आथियू आपड़ू auto reclos,